नमस्कार साथियों मैं डक्टर राजीयू सिंग अपने चनल अन्भूत में आप सब का इबार फिर से स्वागत करता हूं और साथियों आज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हम यहां पर बात करने वाले हैं और वो टॉपिक यह है कि क्या मिनरल मिक्षेर्स का पश क्या वो जब हम पश्पालक उस पर पैसा खच करता है तो क्या उसको वाकई उसकी जरूरत होती है साथी साथ हम यह भी जानेगी कि मिनरल मिक्षेर्स की अंदर जो मिनरल्स होते हैं उनकी कमी से क्या कोई रोग हो जाते हैं या सिर्फ दूद बढ़ाने की किया वद होती है इन तमाम बातों पर आज हम डिसक्रिशन करेंगे और हम अपने टापिक को आगे बढ़ा है उससे पहले अपने सभी साथियों से एक रेक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज नीचे लाल बटन पर जाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर यह वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर करना नब तो आई साथ हम अपना में टापिक अप शुरू करते हैं जो डेरी फार्मिंग है उसमें जो सबसे बड़ा खर्च है मारा यानि लगभग 85% जो खर्च है वो फीडिं में हम उसे अनाज या दाना जिसे कहते हैं ग्रेंज देते हैं हम उसे खल देते हैं केक्स जो होते हैं हम उसे और भी जो ग्रेंज से निकले हुए राइस ब्राउन है या वीट ब्राउन है इस तरह की चीज़ें देते हैं और साथ में हम उसके मिनरल सप्लिमेंटेशन करते ह तो minerals का जो सबसे बड़ा source होता है वो concentrate ना कि ये fodder है minerals जो animals को मिलने हैं वो सबसे ज़दा concentrate के माधिम से मिलने हैं और ऐसे animals जिने concentrate नहीं मिलता जो सिर्फ dry fodder या जो सिर्फ dry और कुछ green fodder उने मिल रहा है तो उनमें mineral deficiency होना बहुत ही ज़दा देखा जाता है तो अब mineral mixture को समझें उससे पहले हमें ये समझना होगा कि minerals दो तरह के होते हैं एक macro mineral और दूसरा होता है micro mineral जिसे हम trace mineral के नाम से कहते हैं जो macro minerals होते हैं उसमें calcium है, phosphorus है, sodium है, potassium है, chloride है इस तरह की चीज़े हैं, sulfur है ये ऐसे minerals होते हैं जिनकी body को ज़्यदा amount में ज़्यवरत होती है वहीं जो trace minerals हैं नाम से के लिए है trace minerals इनकी कम body को requirement होते हैं बहुत कम amount में ये body को चाहिए होते हैं तो उसमें copper है, iron है, cobalt है, iodine है, zinc है, ये main trace minerals हैं जो animals को चाहिए होते हैं अब होता क्या है, जो mineral mixtures design किये गए मार्केट में पहले, उनमें calcium phosphorus तो जो कि सबसे ज़्यदा नीड होती है, animal को milk दे रहा है, एक liter milk से लगबग जो 1.2 gram calcium निकल रहा है इसलिए जो mineral mixtures design किये गए तो उसमें primarily एक kilo में जब रखा गया तो लगबग 200 gram जो है, 250 gram उसमें calcium रखा गया, उसका half जो है, लगबग 100-200 gram भी आसपास phosphorus रखा गया, और minerals उसमें include किये गया, बाद में फिर मार्केट में ऐसी competition आया है, थोड़ी से awareness आई dairy farmers के बीच में, तो mineral mixtures धीरे-धीरे करके अपग्रेट होते गए, अपग्रेट होते गए, तो ऐसा हुआ कि फिर उनके rates भी बढ़ने लगए, और minerals है, उनको minerals की जदा ज़ल बरत है, विटामिन्स वो जो अपनी diet में ले रहे हैं, उससे वो अपना vitamin का वो कोटा पूरा कर सकते हैं, लेकिन market में जो mineral mixture आने लगी समय के साथ, वो minerals के साथ साथ अपने साथ vitamin को भी include कर लिया, उसमें सारे minerals उनोंने डाली, फिर vitamin A, D, E की भी अच्छा amount उसमें डाल दिया, तो इससे क्या हुआ, धिरे-धिरे vitamins की cost भी जएदा है, तो इससे क्या हुआ, mineral mixture की overall लागत जो है, वो बढ़ गई market में जो mineral mixture जो थे, कम कीमत में थी, वो अब double triple cost में मिलने लगी, तो जो पैसे वाला किसान है, जो commercial dairy farming कर रहा है, वो भी और जो छोटा किसान है, उसके दोनों के लिए budgeting बहुत important है, कि क्या मेरी pocket को ये allow कर रहा है, अब एक छोटा किसान है, जिसके पास दो भैसे हैं, और ज हो गई, या और उसकी age हो गई, तो वो डॉक्टर के पास जाता है, और उसके कहता है, कि आप उसकी diverbing करिए, और उसको एक अच्छा सा mineral mixture दीजिए, उसको एक mineral mixture लिखता है, जो market में 200-200-300 रुपए कोश करता है, तो उसका एक या दो packet खलाता है, as a part of treatment, लेकिन mineral mixture diet का part है, हर समय वो pregnant है, वो खाली है, वो pregnancy की किस stage में है, हमें उसे throughout the year mineral mixtures, अपने animal को minerals देने हो, तब ही वो healthy रहेंगे, उनका production बढ़िया रहेगा, और diseases, हम अगर देखें तो बहुत सारी बीमारिया, बहुत सारी बीमारिया जो है, वो mineral deficiency की वज़े से हो रहेगा, जैसे हम अगर य होता है, रिटेंशना प्लेसेंटा होता है, जैर रुखने लगती है, इनिमल की, और प्रोलैप्स, जो वैजनेल प्रोलैप्स, इसे फूल दिखाना, बेल दिखाना कहते हैं, कि उसका पीछा दिखा रहा है, इसमें भी केल्शिम का बहुत बड़ा रोल रहता है, जब हम फा वहाँ पर भी फासफोरस का रोल होता है, इसी तरह इस्टिल बार रहा है कि बच्चा पैदा हुआ, मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ, बल्कुल तयाया, फुल टर्म प्रेग्नेंसी थी उसकी, और कि जब डिलीवरी ही तो वह जिस्ट मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ, इस जिनसी की वज़े से विटलिगो यानि सफीद दाल जिसी समस्चिया होती है पश्रूम में इसके लावा डायरिया भी होता है बहुत सारे इनिमल्स में और भी कही सदय की डिसीजिस होती है इसी तरह कोबार्ट है कोबार्ट की इंपॉर्टेंस जो है टेरीमिल्स के लिए नर्स आती है जो लोग इसे प्वासा ऐसे जुड़े होने पता है विटामिन B12 यानि साइनो कोबालामीन या मिथाइल कोबालामीन इनकी इंजिक्शन्स हम तमाम बिमारियों में नर्वाइन डिजीजिस में अपने पशों को देते हैं भूग के लिए भी देते हैं तो उसक का रोल बहुत जदा है बहुत सारी बिमारियों के बेस में आपका पशो ठीक से खा नहीं रहा है आपका पशो हीट में नहीं आ रहा है आपका पशो प्रेगनेंट नहीं हो रहा है तो और मैंने कई बिमारियों की बातें की तो उसमें कहीं न कहीं मिनरल डिफिसिंसी निकल क क्याती है इसलिए हम थ्रूआउट जा इयर अगर की रूल बना लें कि अपने पश्रू को हम तीस से पचास ग्राम तक मिनरल मिक्शर देंगे तो हमारा पश्रू है अब बात में फिर से अपने उस पुराने उस प्यारा हूं कि मिनरल मिक्शर कौन सा अच्छा है क्या हम वह ज को अफोर्ड कर सकते हैं तो ओल एन गुड है क्योंकि जो चीलेटेट मिनरल मिक्शर सें उनमें जो मिनरल्स हैं ट्रेस मिनरल्स है वो चीलेटेट फोर में है य Nepर्डि को जादा मात्रा में आलिबلिटी है उनकी इसे के साथ-साथ उनमें विटामिन्स की ạोस है कुछ चीज हम अपने पश्यों को सिर्फ प्योर मिनरल मिक्चर दें जिसमें विटामिन ना हो तो आप कहेंगे क्या मार्केट में ऐसे प्रोड़क्ट्स हैं तो जी हां साथियो मार्केट में प्योर मिनरल मिक्चर अलेबल हैं लेकिन कोई भी कंपनी कोई भी जो यह फार्मा कंपनी है वो से ग्लाइसीन चिलेटेड है यह हमारा मेथो चिलेटेड है यह 500 रुपए किलो है और खिसान उसमेंhmaग भ्रमित रहता है कि हम इसको कैसे लिए वो लेता है एक दो पैकेट से खिलाता और उसके बाद उसको वहीं पर रोग देता है तो इन चीलेटिड मिनरल्स की रेस में अगर आप नहीं पड़ पा रहे हैं उसको नहीं फोड कर पा रहे हैं तो आप बड़ी आसानी से अपने पस्तों को सस्त रख सकते हैं उन्हें बिमारियों से बचा सकते हैं और उनका दुख दुख पादन भी मेंटेन रख सकते हैं वो कैसे आप उन्हें प्योर मिन विटामिन्स या एक्ट्रा चीजें नहीं हैं वो मिनरल मिक्चर अगर आप उसका बड़ा पैक लेते हैं बीस किलो के आसपास का तो वो मिनरल मिक्चर आपको मार्केट में असी से नबबे सतर असी नबबे रुपए किलो की कॉस्ट में मिल जाएगा जबकि जब आप चिलेट और इसमें विटामिन्स नहीं लेकिन मिनरल्स की जहां तक बात की जाए मिनरल्स सारे इन में भी हैं तो क्यों ना जो पशपालक अपने पशों को मिनरल मिक्चर नहीं दे पा रहे हैं वो इस मिनरल मिक्चर को लिए जो मार्केट में असी रुपए नबबे रुपए किलो की कोश्ट पे औलेबल है और अपने पशों को पड़े वो पचास ग्राम देना शुरू करें विटामिन की जो रिक्वाइर्मेंट है वो पशो हरा चारा अगरा ठ्रंड का मौसना में जैसे उसके पास बरसीम है जैई है या बारिस के दिनों में मक्की है तो वो उससे विटामिन रहता है लेकिन मिनरल मिक्शर का समावेश उसकी डाइट में उस पशू को स्वस्त रखेगा और फेट रखेगा मैं आपको जैसे एक एक जामपल के तोर पर बताता हूं मार्केट में एग्रीमिन नाम का मिनरल मिक्शर है अब अगर हम इसके और एडवांस वार में इसी तरह इंटास कंपनी का मिनफा मिनफा जो है अगर हम लेंगे मिनफा गोल्ड नहीं लेंगे सिर्फ मिनफा लेंगे तो उसमें मिनरल्स होंगे वो हमें सस्ती कीमत में मिल जाएगा टिनेटा कंपनी का इसे लेंगे तो इसमें भी सारे मैक्रो मिनरल्स और ट्रेस मिनरल् तो हम मार्केट में जाकर अच्छी कंपनियों का सिर्फ मिनरल मिक्षर ले सकते हैं और अपने पर्षों को फिट रख सकते हैं